याद रहे, मुझे प्रेम के भाग्य में राज योगी चाहिए यहां रहा तो से फेक पल के लिए मरूंगा पर तुमसे दूर रहा तो पल-पल के लिए तो फाइनली दोस्तों इंडियन बॉक्स आफिस पर इससार रिलीज होने वाली वन उप दो मोस्ट अवेटेड और बिग बजेट फिल्म ब्रहमास्तर की जो एडवांस है वो तो इंडिया में और दुनिया बार में काफी हिस्टोरिक तरीके से चल रही है और यह फिल्म बॉक्स आफिस पर ट्रिपल र जैसी बड़ी फिल्म के रिकोर्ड को भी तोड़ चुकी है तो वीडियो को लाक्ष्ट तक ज़रूर देखिएगा अगर आप भी बॉक्स आफिस से जुड़ी सही वड़ी अपडेट चाहते हैं और ब्रहमास्त प्रेमगित 3 का इंतजार बेसबरी से कर रहे हैं तो चले शुरुआत करते हैं दोस्तो सबसे पहले हम लग यहाँ पर बात कर लेते हैं फिल्म कोबरा के बॉक्स आफिस कलेक्शन के बारे में जिसके लीड में आपको चियाविक्राम और सुरी निदिर शेटी नजर आई थी मोहीं दोस्तो इस फिल्म का डारेक्शन किया था आजा इगाना नूथु ने दोस्तों बताते चले आपको कि एक action thriller फिल्म है जिसे के Indian box office के साथ साथ दुनिया बर के box office पर पिछले हपते लगबग 2000 screens पर release किया गया था और इस फिल्म ने अपने पहले ही दिन Indian box office के साथ साथ दुनिया बर में शियान विक्रम के केरियर की सबस फिल्म जहां शुरुआती चार दिनों में Indian box office के साथ साथ दुनिया बर में लगबग 44 करोड रुपे की कमाई कर पाई है तो यह दोस्तों इस फिल्म का अपने पांचवे छटे और साथ वे दिन का collections मिला कर 55 करोड रुपे का आखड़ा अभी तक पार हो पाया है यह फिल्म अब यहाँ पर दूसरी फिल्म यानि की प्रेम की 3 के बारे में जो कि दोस्तों मातर 3 करोड रुपे के बजट से बनने वाली नेपालियन फिल्म है और इस फिल्म को हिंडी में भी डब करके रिलिस किया जा रहा है दोस्तों पता दे चले आपको कि यह फिल्म भी Indian box office पर इस प्रेम की 3 जिसके लीड में आपको प्रदिप खड़का, क्रिश्टिना गुरंग और शिवा सरिष्टा नजर आने वाली है इस फिल्म का डारेक्शन क्या है चैतन गुरंग ने और इस फिल्म को Indian box office पर और इस action thriller फिल्म को Indian box office पर 23 सितमर को नेपाली और हिंदी में रिल्स क भरा हुआ है और यही वज़ा है दोस्तों कि यह फिल्म में Indian box office पर अपने पहले दिन 2 से 3 करोड रुपे की कमाई तो हिंदी में ही ले सकती है हाला कि दोस्तों इस फिल्म का क्लेश Sunny Dayol की फिल्म चूप से हो रहा है लेकिन दोस्तों जिस तरह के शानदार गाने इस फिल्म म अपने पहले दिन जहाँ 3 करोड रुपे की उपनिंग लेगी तो वही दोस्तों यह film नेपाल box office पर भी अपने पहले दिन 1 से 1,5 करोड रुपे की उपनिंग ले सकती है इस फिल्म को हिट होने के लिए मांतर 3 से 4 करोड रुपे यह कमाई करनी है और अगर यह film हिंदी में ह अपने पहले दिन 3 करोड रुपे की ओपनिंग ले लेती है तो ये फिल्म पहले ही दिन एक ब्लॉकबश्टर फिल्म कहलाएगी ओडियन्स की तरफ से अच्छे रिविस मिलने के बाद दोस्तो ये फिल्म हिंदी में 15 से 20 करोड के भी कमाई कर सकती है मैं दोस्तो वर्ल वाइट बॉक्स आफिस पर इस फिल्म का कलेक्शन 20 से 30 करोड का भी रह सकता है अब देखना यही है दोस्तों कि क्या प्रेम गित्री को हिंदी ओडियन्स एकसेप्ट कर पाती है या नहीं और ये फिल्म बॉक्स आफिस पर शांदार कमाई करेगी है नहीं बात की जाए दोस्तों यहाँ पर फिल्म ब्रहमास्तर की जिसके लीड में आपको रणबिर कपूर और आलिया भच्ट नसर आने वाले हैं महीं दोस्तों इस फिल्म का डिरेक्शन क्या है आयान मुकरजी ने जिसा कि आपसे भी जानते हैं दोस्तों कि ये फिल्म साढ़े चार सो करोड रुपे के वेलेट से बनाई जा रही एक हिस्ट्रोरिकल एक्शन थ्रिलर फिल्म होगी जिसे कि बॉक्स आफिस पर आठ हजार स्क्रिंस पर हिंदी, तामिल, तेलगु, कनाड़ और मल्यालम भाशा के अलावा इंग्लिश में भी रिलिस किया जा रहा है ये फिल्म बॉल्यूट द्वारा बनाएगी सबसे महेंगी फिल्म है जो कि दोस्तों अब तक इंडियन बॉक्स आफिस पर काफी अच्छे कमाई क अर्तिवी नजर आ रही है बताते चले दोस्तों आपको कि ब्रहमास्तर जिसके टीजर, ट्रेलर और गानों को ओडियन्स की तरफ से आउस्टेंडिंग रिस्पोंस मिल चुका है इस फिल्म के एडवांस को भी दोस्तों ओडियन्स काफी सपोर्ट कर रही है और यही वज़ टिकेट अपने पहले ही दिन के लिए पार कर दिये हैं बता दे चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को लेकर ओडियन्स के बीच में जो एकसाइटमेंट है उसका अंदाजा इसी से लगा जा सकता है कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन के लिए हिंदी में 15 करोड रुपे के आपको कर दिया है वल्ड वाइट बॉक्स आफिस पर इस फिल्म का अपने पहले ही दिन का जो कलेक्शन है वो एडवांस के मामले में 22 करोड रुपे के आपको कर चुका है आपनिंग के हिसाफ से देखा जाये तो दोस्तों ये फिल्म अपने पहले दिन इंडियन बॉक्स पर जहां 40 करोड रुपे से जादा बड़ी ओपनिंग लेने जा रही है वही दोस्तों वल्ड वाइट बॉक्स आफिस पर इस फिल्म का कलेक्शन 70-100 करोड रुपे के बीच का रहने वाला है अभी तक दोस्तों इस फिल्म के पहले दिन के जो टिकेट है वो ड़ाई लाक से जादा बिच चुके हैं महीं दोस्तों इस फिल्म की जो टोटल टिकेट की सेल से वो 4,80,000 के आखड़ों को पार कर चुकी है उम्मीद हैं दोस्तों की आज और कल के आखरी दिन को मिला कर इस फिल्म का जो टोटल टिकेट सेल है वो अपने फ़र्ष्ट विकेंड के लिए 6, 10,000,000 के आखड़ों को पार कर चुका होगा महीं दोस्तों अपने पहले दिन के लिए ये फिल्म लगबख 3,500,000 से जादा टिकेट बेच चुकी होगी ऐसे में दोस्तों इस फिल्म को अपने पहले ही दिन इडियन बॉक्स आफिस पर एक बहुती बड़ी ओपनिंग मिलने और हैटर्स जो कि दोस्तों इस फिल्म की नेगेटिविटी सभी जगह कर रहे हैं उन सभी की बोलती भी बंद होने वाली है आपको दोस्तों क्या लगता है क्या एडियन बॉक्स आफिस पर ब्रमास इस साल की टॉप आपनर बन पाए गया नहीं और बॉक्स आफिस पर रिक